चंडी इलाके के सर्मीरा बेटा फोरलेन मार्ग पर दर्दनाक हाथसा चार युवकों की मौत दो युवकों की हालत नाजूग नालंदा जिली के चंडी थाना चित्र इलाके में कर्मा पूजा का दिन बड़ा मनहोस रहा सर्मीरा बेटा फोरलेन मार्ग पर बहादरपुर और गोड़ा पर के पास हुए सड़क हाथसे में चार लोगों की दर्दनाक मौत हो गए जबकि दो लोग गंभी रूप से घायल हो गए जिसकी हालत नाजूग बताई जा रही है पहली घटना बहादरपुर इलाके में हुई जहां टेंपू और मोटरसाइकल के बीच चकर में एक व्यक्ति रवी कुमार की मौत हो गई जबकि दो लोग गंभी रूप से घायल हो गए जो नरसंडा चंटी प्रखंड के रहने वाले हैं दोनों जखमी के हलत नाजूग बताई जा रही है जिसे हायल सेंटर रेफर कर दिया गया है वही दूसरी घटना गोड़ा पर इलाकी में घटी जहां दो मोटरसाइकल के बीच हुई जब दस्त टकर में तीन लोगों की मौत हो गए जिनकी पहचान लालगंज गाउं के राहुल कुमार, नैली गाउं के नितीश कुमार और खाजेर सराय के दुलारचंद के रूप में की गई है फिलहाल पुलिस सभी शबों को बेहार शरीप सदक अस्पताल में पोस्मार्टम करा कर उनके परिजनों को सौप दिया है इन हाथसों के बाद पूरे चंडी प्रखन छेतर में कोहराम मच गया है इसमें इसमें तो तीनों के तीनों के तीनों टेट कर गए आपका जो बहादूर्पूर हुआ था चंडी धना चेतर में उसमें एक मिर्ती हुई और तीन नहाई है दूसरा घटना ता बहाद हुए टिकंटपूर किसे कित्ने की मौत है कितने है जखमि क्या नाम हुआась इसी तरह आगे भी नालंदा से जोड़ी खबरों को जानने के लिए इस चैनल को लाइक करें, शेर करें और कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भोलें